एन टीवी टाइम जानता की बात जानता के साथ गोपी चंद्र गुपता उम्र लगभग 48 वर्ष गाउं में ही घर के नीचे किराने की दुकान करता था वदवार की सुबा प्रती दिन की भाती गोपी चंद्र करीब 6 बजे दुकान खोल कर बैठा था तब ही उसका छोटा भाई महराज दीन बीडी लेने के लिए दुकान पर आया इसी दौरान दोनों में किसी बात को लीकर विवाद हो गया विवाद से आक्रोशित होकर छोटे भाई महराज दीन ने वही पर रखे दो किलो के बाट से बड़े भाई गोपी चंद्र गुपता के सिर पर कई प्रहार कर दिया प्रान खातक हमले में गोपी चंद्र गुपता की मौके पर ही मौत हो गई ग्रामेडों के मताबिक आरोपी महराज दीन दिल्ली में रहेकर मज़़ूरी का कारी करता था दिल्ली में उसने एक मज़़ूर साथी की हत्या कर दी थी जिसमें उसे 12 वर्ष की सजा हो गई थी सजा काटने के बाद वह गाउं आकर रह रहा था गोपी चंद की मौत से संतराम सरीता के सिर से पिता का साया चिन गया पुलिस ने घेरा बंदी कर आरोपी महराज दीन को हरदोई और महराज गंज के बीच से ग्रफतार कर लिया है राय बरेली से जिला समाद दाता अफे सिंक्रिक आज सुबह इसी बात करके घर आया और यहां कुछ अपना बात हुई इसके निकला था देखने में यह लगा की जिसे दो किलो के बात से इसके हैट रहे हैं तब रूबर 2022 को सुबह करीब 7 बजे दायल 112 के मांजन से सुचना प्राप्थ हुई की थाना बचरामा छेत्र अंतरगत कोपी चन्द पुथ स्वर्गी सिवहर्ष उम्र तिरपन वर्ष निवासी हसनपूर थाना बचरामा रा किया गया मिर्टक की घर पर ही पर्चुन की दुकान है जिसमें रखे लोहे के बाट से उसके छोटे भाई द्वारा सीर पर मार कर रहत्या कर दी गई है उस तायर पर पर पशाचला की महराज दिन मांसी ग्रूप से बिमार है आरोपी पुलिस हिरासत में है साओ को पंच्या कारवाइब परसलित है मौके पर कानुव व्योस्ता समंदी गोई समस्चा नहीं है